Hello everyone and welcome to Major Kalshi Classes. आज का ये वीडियो है Indian Coast Guard की लेटेस्ट वैकेंसी के बारे में, जो कि है नॉन ऑफिसर रैंक्स की नाविक इन डोमेस्टिक ब्रांच की वैकेंसी है ये। नाविक्स क्या होते हैं, कई बार ये क्वेश्चन उठता है। तो जिस तरह इंडियन आर्मी में सिपाही होते हैं, जिसको हम सोल्जर या सिपाही भी कहते हैं, इंडियन एयरफोर्स में एयरमैन होते हैं, इंडियन नेवी में सेलर्स होते हैं, वैसे ही Indian Coast Guard में नाविक्स होते हैं। तो ये बेसिकली ऑफिसर्स और नॉन ऑफिसर्स दो कैटेगरीज होती हैं। तो नॉन ऑफिसर कैटेगरी है, इनको हम Indian Coast Guard में नाविक के नाम से जानते हैं। तो अभी जो वैकेंसी आई है वो डोमेस्टिक ब्रांच में है। Indian Coast Guard में नाविक्स की तीन वैकेंसीज आती हैं। एक होती है यांत्रिक, एक होती है जनरल ड्यूटी और तीसरी होती है डोमेस्टिक ब्रांच। यांत्रिक की जो वैकेंसी है वो डिप्लोमा होल्डर्स के लिए है, क्योंकि उसमें जो ट्रेड्स हैं वो सब टेक्निकल होते हैं। जो जनरल ड्यूटी है वो उन लोगों के लिए है जिन्होंने 12th class पास कर लिया है, वो फॉर्म भी बहुत जल्द आएगा। और जो तीसरा फॉर्म है डोमेस्टिक ब्रांच, ये 10th पास स्टूडेंट्स के लिए होता है। और इसमें जो प्रोफाइल है, जो डिफरेंट ट्रेड्स हैं, जो इसमें काम होता है, वो बेसिकली दो ही काम हैं। एक होता है कुक का और एक होता है स्टूवर्ड का, वेटर जिसे हम कह सकते हैं आम भाषा में, हाउस कीपिंग डिपार्टमेंट, अकाउंट्स जो होते हैं हाउस कीपिंग के और मेस के, वो सब भी मैनेज करना पड़ता है। जो इनका स्टोर होता है उसमें अकाउंटिंग भी करनी पड़ती है, मेन्यू बनाना पड़ता है। तो वो लोग जो इंटरेस्टेड हैं, खाना वाना बनाना पसंद करते हैं और एक अच्छा एटीट्यूड है, एक हेल्पफुल और एक कस्टमर सर्विस का एटीट्यूड है, ज्वाइन कर सकते हैं Indian Coast Guard को as a Navik in domestic branch. तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं, आपको ये नोटिफिकेशन कहाँ मिलेगी, उसके लिए हम चलेंगे Indian Coast Guard की ऑफिशियल वेबसाइट पे, जो कि है www.joinindiancoastguard.gov.in। और इनकी वेबसाइट पे होम पेज पे ये जो न्यू इवेंट्स का जो बॉक्स है, इसमें स्क्रॉल चल रहा है। तो जो सबसे पहला लिंक है वही है Indian Coast Guard Navik domestic branch का। वो लिंक आप क्लिक करके ये जो PDF है डाउनलोड कर सकते हैं और चेक कर सकते हैं डिटेल्स जो भी इसकी एज और एजुकेशन की है। ये रहा लिंक जिसकी मैं बात कर रहा था। और इसकी हम चलते हैं, बात करते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की। तो आप 10th class पास हो और 10th class में आपने 50% मार्क्स स्कोर किया हो, तो यही इसका बेसिक क्राइटेरिया है। और एज की अगर हम बात करें तो आप 18 से 22 साल के बीच हो। टू बी स्पेसिफिक, आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो 1 अक्टूबर 1997 और 30 सितंबर 2001 के बीच में हो।
तब आप एलिजिबल हैं ये फॉर्म भरने के लिए। अब क्योंकि ये Indian Coast Guard की वैकेंसी है जो एक पैरामिलिट्री फोर्स है और इसमें SC ST OBC को एक रिजर्वेशन भी मिलता है, रिलैक्सेशन भी मिलता है। जैसा कि हम जानते हैं Indian Army, Indian Air Force, Indian Navy में ऐसा कोई प्रोविजन नहीं है, एज या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में कोई रिलैक्सेशन नहीं मिलता। लेकिन जो हमारी पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं जैसे BSF, CRPF, CISF, SSB, सीमा सुरक्षा बल, सॉरी सशस्त्र सीमा बल, ये जो भी हमारी पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं या Indian Coast Guard है, इसमें आपको एजुकेशन में भी और एज में भी रिलैक्सेशन मिलता है। तो 5 साल का रिलैक्सेशन है SC ST candidates को और 3 साल का OBC candidates को। और इन the same way जो आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वहाँ पे भी 5% का रिलैक्सेशन है जो इनका कट ऑफ बनता है। जब आप अप्लाई कर देंगे तो आपको एक शॉर्ट लिस्टिंग होती है एप्लीकेशंस की और जो कट ऑफ बनता है वो जनरल स्टूडेंट्स का, उससे आपको 5% का रिलैक्सेशन मिलता है। तो इसका जो फॉर्म भरने की डेट है 5 जून से 10 जून, 5 जून से 10 जून फॉर्म भरने की तारीख है। और फॉर्म इसका ऑब्वियसली Indian Coast Guard की वेबसाइट में भरा जा रहा है। होम पेज पे ये अपॉर्चुनिटीज़ का जो टैब दिख रहा है आपको, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और आप फॉर्म भर पाएंगे। अभी पिछले कुछ समय से ये लिंक डाउन चल रहा है, हालांकि लिखा है कि 10:45 से 2 PM, अभी 3 PM change कर दिया गया है, डाउन रहेगा। तो आप ट्राई करिए, ये लिंक थोड़ी देर में एक्टिव हो जाएगा। कुछ मेंटेनेंस काम चल रहा है, ये लिंक डाउन है फ़िलहाल, बट आप यहीं पे इसी लिंक पे आके अपना फॉर्म भर पाएंगे। तो थोड़े हम और डिटेल्स चेक करेंगे इसके एग्जामिनेशन का जो प्रोसेस होगा, सिलेक्शन प्रोसेस होगा, जो सिलेबस होगा उसके बारे में। तो इसका जो एग्जामिनेशन है वो शेड्यूल्ड है जून एंडिंग या जुलाई में। शॉर्टलिस्टिंग के बाद जब आप जाएंगे इनके एग्जामिनेशन सेंटर पे, इनके टोटल 5 सेंटर्स हैं, नोएडा, कोलकाता, चेन्नई, मुंबई और गांधीनगर। यही 5 सेंटर्स हैं जहां आपको बुलाया जाएगा एग्जामिनेशन के लिए, पूरे सिलेक्शन प्रोसेस के लिए। और ये सेंटर्स आप चूज़ नहीं कर सकते, ये सेंटर आपको मिलेंगे डिपेंडिंग ऑन आप कौन से स्टेट से हैं। तो अगर आप इन स्टेट्स को बिलोंग करते हैं तो आपको नोएडा बुलाया जाएगा, अगर आप इन स्टेट्स को बिलोंग करते हैं तो कोलकाता एंड अकॉर्डिंगली चेन्नई, मुंबई या गांधीनगर में आपको बुलाया जाएगा सिलेक्शन प्रोसेस के लिए। जब आप वहाँ जाएंगे, रिपोर्ट करेंगे, सबसे पहले आपका एक रिटन एग्जाम होगा, एक ऑफलाइन एग्जाम होगा OMR sheet पे। और अगर आपने वो एग्ज़ाम क्लियर किया तो उसी वक्त आपको रिजल्ट मालूम पड़ जाता है 1 घंटे के बाद। जिन्होंने क्लियर नहीं किया उनको वापस घर भेज दिया जाता है और जिन्होंने एग्ज़ाम क्लियर किया उसी दिन उनका फिजिकल शुरू हो जाता है। जो इसका फिजिकल है उसमें 1600 मीटर की रेस है 7 मिनट में, 20 उठक बैठक है और 10 पुशअप्स हैं। और फिजिकल क्लियर करने के बाद आपका एक प्रिलिमिनरी मेडिकल एग्जामिनेशन भी होता है और उसके बाद आप घर जाते हैं और 1 या 1.5 महीने बाद इनकी मेरिट लिस्ट बनती है और इनकी वेबसाइट पे अपलोड होती है और आपको ज्वाइनिंग के लिए बुलाया जाता है। इसका ज्वाइनिंग है वो शेड्यूल्ड है अक्टूबर में, अक्टूबर 2019 में ज्वाइनिंग शेड्यूल्ड है। और ज्वाइनिंग के टाइम पे आपका एक फाइनल मेडिकल करते हैं ये और आपकी ट्रेनिंग शुरू हो जाती है।
इसकी हाइट की अगर बात करें 157 सेंटीमीटर हाइट है। ये वैकेंसी सिर्फ लड़कों के लिए है। तो अगर आप 10th class pass हैं, 50% मार्क्स हैं आपके, और अगर आपकी हाइट 157 सेंटीमीटर्स हैं और आप इंटरेस्टेड हैं इस वैकेंसी के लिए, आप फटाक से अप्लाई करिए, because last date जो इसकी है 10 जून है अप्लाई करने की। विजुअल स्टैंडर्ड यहाँ हम देख रहे हैं, ये क्राइटेरिया भी बहुत इनका लीनियंट है। आंखें आपकी 6/36 6/36 भी हैं तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो बहुत ही लीनियंट क्राइटेरिया रखा है इन्होंने। तो आज के इस वीडियो का मकसद यही था कि हम आपको बता सकें कि एक वैकेंसी आ रखी है Indian Coast Guard में और आप जल्द से जल्द फॉर्म अप्लाई कर दीजिए अगर आप इंटरेस्टेड हैं। Major Kalshi Classes की तरफ से आप सभी एस्पिरेंट्स को all the best. Thank you.